भारत सरकार सदैव किसान हितैषी रही है, किसानों की चिंता करती है और किसानों को समय समय पे सहयोग मिले उसके लिए सरकारी खरीद भी साथ साथ करती है। हम सब जानते हैं कि पिछले दिनों में भारत सरकार के आदेश पर एनसीसीएफ और नेफेड ने तीन लाख टन प्याज नासिक, लासलगांव, अहमदनगर इस पूरे क्षेत्र से खरीदा, जिसके कारण प्याज के दाम भी अच्छे रहे और किसानों को भी लाभ हुआ। साथ ही साथ उपभोक्ताओं को नुकसान ना हो, उपभोक्ताओं की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ बढ़ ना पाए, उसके लिए भी एक संतुलन बिठाने के लिए प्याज के ऊपर 40 प्रतिशत निर्यात टैक्स शुल्क लगाया गया है, जिससे भारत में उपलब्धता प्याज की पर्याप्त रहे और जो आज की परिस्थितियां हैं उसमें उपभोक्ता को भी लाभ हो, किसानों को भी कोई नुकसान हो, ये संतुलन बिठाने हेतु आज सुबह 11 बजे से एनसीसीएफ और नाफेड और 2 लाख टन नासिक, जिसके पिंपलगांव, लासलगांव, अहमदनगर इस पूरे क्षेत्र में दो लाख टन और प्याज की खरीद शुरू कर देगी। आगे चल के और खरीदना पड़े तो और भी खरीदने के लिए तैयार है। और मध्य प्रदेश, गुजरात ऐसे कोई इलाकों में, जिन इलाकों में प्याज बनता है, वहां पर भी एनसीसीएफ और नेफेड खरीदेगी प्याज, जिससे किसानों को भी सही दाम मिले। ये प्याज खरीदने का दाम आज का जो निर्धारित हुआ है वो 2410 रुपए प्रति quintal, 2410 रुपए प्रति quintal निर्धारित किया गया है, जो एक अच्छा दाम है। किसानों को अच्छा लाभ मिलेगा और कोई भी किसान को चिंता करने की जरूरत नहीं है। भारत सरकार, Maharashtra सरकार, गुजरात सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, हम सब इस चीज पर पूरी तरीके से नियंत्रण रखे हुए हैं और किसानों के हित में सरकार पूरी तरीके से तत्पर है। धन्यवाद।